Hello and welcome back dear students. तो कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, पढ़ाई भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो ये रहने वाला है हमारे compound interest का lecture number last the end. हम अब इस बड़े से चैप्टर का करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने पहले वाले वीडियोस नहीं देखे तो आप देख लेना उनको, और अगर एग्जाम में फेल होना है तो आप ये वीडियो देख लो, बाकी कुछ नहीं पढ़ना। चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टाइप बता रहा हूं यहाँ पे। मैं आपको को कहता हूं कि कोई सर्टेन प्रिंसिपल अगर पी है आपके पास, ठीक है, वो 110 होता है, वो 110 होता है कितने साल में? आप बोलोगे सर सपोज एक ईयर में, वन ईयर में। एंड, एंड यही प्रिंसिपल 121 हो रहा है, 121 हो रहा है, ठीक है, कितने ईयर्स में? सपोज मैं आपको कह रहा हूँ 2 ईयर्स में। तो अब आप यहाँ पे इजीली कह सकते हो कि 110 से 121 फिर हुआ होगा एक और साल में, ठीक है, क्योंकि यहाँ प्रिंसिपल से 2 साल लग रहे हैं 121 तक पहुंच जाने में, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है, इस क्वेश्चन को हम कैसे बना लेंगे तो वो आप, आप सीख लो, और उसका बैकग्राउंड भी मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो आप समझ जाओगे, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ता है, तो आपको इस केस में लेना पड़ता है रेशो। क्या लेना पड़ता है? रेशो। रेशो किस चीज का? 110 और इस 121 का रेशो आपको लेना पड़ता है, राइट। तो अब आप देखो रेशो काट के आ जाएगा ग्यारह दस एक सौ दस और ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, तो टेन इज टू अलेवन आपको रेशो आ गया, टेन इज टू अलेवन। अगर मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको पूछूंगा तो आप बोलोगे सर एक साल का टाइम है तो 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे निकल के आ जाएगा, राइट। तो अब आप बोल-, बोलोगे सर कि ये 121 क्या है, ये 121 क्या है? आप बोलोगे सर इस व-, ये जो 110 है इसका eleven by ten part, eleven by ten part है कितना? एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस। और अगर मैं आपको प्रिंसिपल बताऊंगा तो आप बोलोगे सर प्रिंसिपल का, प्रिंसिपल का अलेवन बाई टेन पार्ट होगा, टेन पार्ट होगा कितना? एक सौ दस, एक सौ दस। तो प्रिंसिपल अब आप यहाँ पे इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। तो पी आपको, पी की वैल्यू आपको बहरहाल यहाँ पे 100 निकल के आ जाएगी और ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अब आप समझोगे। लेकिन ये कॉन्सेप्ट बेसिकली आया कहां से? तो ये कॉन्सेप्ट आया है बेसिकली सक्सेसिव से। कहां से? सक्सेसिव यानी कि बेसिक compound interest का कॉन्सेप्ट है, तो वहां से ये आया हुआ है, वहां से ये आया हुआ है। ओके, तो अब आप देख सकते हो कि यहां पे टाइम है एक साल का और यहां पे टाइम है 1 ईयर मीन्स एक साल का, राइट, एक साल का। तो हुआ होगा कुछ इस तरीके से, हुआ होगा कुछ इस तरीके से। क्या हुआ होगा, यहां पे जब आप रेशो ले लेते हो तो आपको पता चलता है कि रेशो आ जाता है क्या, ten is to eleven, टेन इज टू इलेवन। यहाँ पे टाइम एक साल है और रेट ऑफ इंटरेस्ट कांस्टेंट है, मीन्स ये दूसरे साल 10 से 11 हुआ होगा, तो पहले साल क्या हुआ होगा, तो आप बोलोगे सर पहले साल भी ये 10 से 11 हुआ होगा, 10 से 11 हुआ होगा। तो दैट मीन्स अब आपको अगर प्रिंसिपल निकालना है तो आप बोलोगे सर 11 यूनिट की 110 वैल्यू है, मीन्स एक यूनिट की वैल्यू 10 है, तो ये 10 यूनिट की वैल्यू 100 आ जाएगी। तो आप वही से भी इसको निकाल सकते हो। अब देखो कैसे फर्दर मैं आपको बताऊंगा, इस चीज को रिवर्स करके अगर हम लिखेंगे तो मैं आपको बताऊंगा ये है प्रिंसिपल और ये है हमारे पास बेटा अमाउंट, राइट। तो पहले साल क्या हुआ होगा, तो आप बोलोगे सर रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे देखो 10 से 11 पहले साल हुआ होगा, ठीक है, 10 से 11, तो दूसरे साल भी क्या हुआ होगा, 10 से 11 ही हुआ होगा। तो that means 11 into 11 means 121 and 10 into 10 means 100, 10 into 10 is equal to 100। तो यानी कि इनिशियल से फाइनल 121 हुआ है, 100 से 121 हुआ है। ये छोटा सा एग्जाम्पल मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है यहाँ पे। तो अब आप देख सकते हो कि इस तरीके से आपको क्वेश्चन गिवन होगा एग्जाम में, और ये टाइम पीरियड यहाँ पे जो है ये हमेशा और हमेशा सेम ही होगा, क्योंकि एग्जामिनर वहीं से डाटा सेट करके क्वेश्चन आपको दे सकता है, ठीक है। दूसरा कोई भी लॉजिक, कोई भी तरीका नहीं होता ऐसे क्वेश्चन उसको सेट करने का। चलिए एक क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। चलिए ये देखो क्वेश्चन है, हमारे वीएलडब्ल्यू बैच का क्वेश्चन है, जो कि मैं Paradise Academy application and Paradise Academy YouTube channel पे पढ़ा रहा था, और अभी भी आप वहां पे कंटेंट एक्सेस कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन एंड हमारी यूट्यूब चैनल पे। चलिए ये देखो क्वेश्चन है, कहता है if a certain sum of money amounts to 4500 in 5 years, ये वाली टर्म याद रखना, and 6750 in 10 years at compound interest rate, find principal. Find principal आपको बताना है, राइट। चलिए जी, प्रिंसिपल को मैंने पी मान लिया, सपोज क्या मान लिया, पी। तो मुझे पता है कि 5 साल में ये हो रहा है 4500 और 10 साल में यानी कि यहां से यहां हो रहा है कितना, 6750, मीन्स यहां से यहां इसको फर्दर 5 इयर्स लगा होगा टाइम, फर्दर 5 इयर्स टाइम लगा होगा। देन मैंने क्या किया, मैं अब टाइम का ले लेता हूं रेशो, टाइम का रेशो। मैंने जब रेशो ले लिया तो मुझे पता चला ये वन इज टू वन है, ठीक है, वन इज टू वन है। ओके जी, अब हमारा क्वेश्चन यहाँ पे इजी हो गया। कैसे, देखो क्या करना है, मैंने इस टर्म और इस टर्म का रेशो ले लिया, ठीक है, और मुझे पता चला कि ये जो यहाँ पे जो ये सम था पहले, सम था पहले, ये इतना हो गया, ये इतना हो गया, यानी कि ये कितना हो गया रेशो के बाद, ये अगर 2 यूनिट है तो ये 3 यूनिट है, यानी कि टू इज टू थ्री में ये बढ़ गया, टू इज टू थ्री में ये बढ़ गया, मीन्स बढ़ गया, यानी कि थ्री अपॉन टू टाइम्स ये हो गया कितने साल में, 5 इयर्स में। अब पांच साल में, पांच साल में ये हो गया 2 से 3, 2 से ये 3 हो गया, कितने साल में, 2 से ये 3 हो गया 5 साल में। तो यहां पर भी हुआ होगा 2 से 3, 2 से 3 ये हुआ होगा कितने साल में, 5 साल में। 5 साल तो टाइम है, ठीक है। तो तीन यूनिट अगर पैंतालीस सौ तो दो यूनिट प्रिंसिपल होगा, दो से तीन हुआ ना, तो आप बोलोगे सर वो तीन हजार है। तो इस तरीके से अब आप सॉल्व करोगे। ओके, अगर रेशियोज में भी करना होगा, मैथमेटिकली आपको करना होगा तो कैसे लिखोगे? तो मैंने यहाँ पे लिखा as per concept it becomes इतना बाय इतना, that means three by two times in five years. Okay, so ये प्रिंसिपल भी हुआ होगा थ्री बाई टू टाइम्स, प्रिंसिपल भी हुआ होगा थ्री बाई टू टाइम्स, और प्रिंसिपल का थ्री बाई टू टाइम्स करके वो इतना हो रहा है ना, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इतना लिखा है। तो आप इसको इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो, डायरेक्ट शॉर्टकट भी कर सकते हो। कैसे, देखो बेटा, अब आपको पता है कि ये तीन यूनिट है और ये दो यूनिट है, राइट। तो आप क्या करोगे, इस पैंतालीस सौ को तीन यूनिट, यहाँ थ्री अपॉन टू है ना, तो यहाँ पे आप पैंतालीस साल पैंतालीस सौ का निकालोगे टू अपॉन थ्री, जस्ट इसका रिवर्स करोगे, क्योंकि ये पैंतालीस सौ तीन यूनिट है, दो यूनिट की वैल्यू हमने निकालनी है। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता था, कैसे, forty five hundred divide by three into करता टू, या फिर मैं लिखता इसके जस्ट इस फ्रैक्शन का रिवर्स करके टू अपॉन थ्री और करता मल्टीप्लाई, तो ये चला जाता इससे पंद्रह सौ टाइम्स, और दो करेंगे तो कितना हो जाता थ्री थाउजेंड, तीन हजार। तो मुझे उम्मीद है ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। आता कहाँ से वो भी अब आपने थोड़ा सा सीख लिया, क्योंकि सक्सेसिव का कॉन्सेप्ट यहाँ पे चलता है। और यहाँ पे सबसे मजे की बात है, यहाँ पे टाइम का रेशियो सेम होता है, तो इसलिए हम basic concept of compound interest का एप्लीकेशन यहाँ पे लगा सकते हैं। चलिए ये वाला क्वेश्चन बनाओ तो आपको चीजें क्लियर हो जाएगी। कहता है sum becomes a sum amounts to 8028 in 3 years and to 12042 in 6 years at a certain rate of uh, rate percent per annum when the interest is compounded yearly, the sum is. थोड़ा सा वोकेबलरी उधर इधर होती है कभी क्वेश्चंस में, तो उस चीज को माफ किया करो, ठीक है ना बेटा। चलिए जी, अब हमारे पास प्रिंसिपल है, सपोज मैंने उसको मान लिया पी। अब ये पी होता है कितने, थ्री इयर्स टाइम में, थ्री इयर्स टाइम में ये होता है कितना होता है, अब बोलो eight zero eight two, eight zero two eight, eight zero eight two नहीं है, एट जीरो टू एट है, राइट। तो फिर छह सालों में ये हो रहा है, six years, six years mean यहां से यहां तक तो तीन साल आ गए, दैट मीन यहां पे तीन साल होंगे, है ना। तो कितना हो रहा है, कितना हो रहा है आप लोग sir, twelve zero four two, twelve thousand forty two, right. तो अब आपने क्या करना है, सिंपली आपने लेना है रेशो, किसका, इसका और इसका लेना है रेशो। तो ले लो रेशो बेटा, ले लो रेशो। मुझे दिख रहा है चार हजार और चार हजार हजार भी तीन हो गए बारह हजार, और यहाँ पे चौदह दूने अट्ठाईस, चौदह तिया बयालीस, यानी कि ये two is to three ratio में है, टू इज टू थ्री के रेशो में है, टू इज टू थ्री के रेशो में है।
टू इज टू थ्री के रेशियो में। तो यहाँ पर भी रेशियो क्या रहा होगा, क्योंकि यहाँ पे टाइम थ्री ईयर है, थ्री ईयर है, तो आप बोलोगे सर यहाँ पर भी रेशियो रहा होगा two is to three, two is to three यहाँ पर भी रेशियो रहा होगा, है ना। तो ये काट के, काट के बेटा, काट के, काट के देखो, चार हजार चौदह दूने कितना हो गया आठ हजार अट्ठाईस, और चार हजार चौदह जरब तीन, four thousand fourteen into three, twelve thousand forty two. तो two is to three ratio इस तरीके से है। तो क्या आप प्रिंसिपल नहीं निकाल सकते? आप बोलोगे सर हाँ जी, ये तीन यूनिट की वैल्यू इतनी, दो यूनिट की वैल्यू हमने निकालनी है। सो प्रिंसिपल यानी कि पी यानी कि सम इज इक्वल टू, या हम लिखेंगे सिंपल सा आंसर इज इक्वल टू क्या करेंगे, एट जीरो टू एट इक्वल है तीन यूनिट, और हमसे क्या निकालना है principal, that is two unit. Okay, यही तो सम है, यही तो सम है जिसको मैंने पी माना था, प्रिंसिपल माना था। चलिए काटो इसको, तीन दूनी छः, दो आ गया, तीन छः अठारह, दो आ गया, तीन सते इक्कीस, एक आ गया, तीन छः अठारह जरब दो, ठीक है। So answer will be what, two six are twelve, यानी कि यूनिट डिजिट पे टू, अब यहाँ पे unit digit five, unit digit five, unit digit three, तो टू यूनिट डिजिट एक ही ऑप्शन में, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखो मुझे कैलकुलेट भी पूरा नहीं करना पड़ा, तो answer is what, five three five two, five three five two is the correct answer, और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब आपने समझा कि क्या हो रहा है बेसिकली, क्या सीन चल रहा है, हैं? चलिए कुछ और क्वेश्चंस हम लेंगे और आपको क्लियरिटी हो जाएगी। चलिए, A sum amounts to 18,600 after 3 years and 27,900 after 6 years at a certain rate of interest per annum. When the interest is compounded annually, the sum is. बस हम यहाँ पे क्या लिखेंगे बेटे, दिस इज आवर सम, और कितना होता है आप लोग सर, अठारह हजार, अठारह हजार छह सौ, अठारह हजार छह सौ, और फिर छह साल बाद होता है सत्ताईस हजार नौ सौ, ठीक है। बस क्या करेगी, यहाँ से यहाँ लगते तीन साल और यहाँ से यहाँ फर्दर तीन साल, क्योंकि छह साल में ये इतना हो रहा है, है ना। तो क्या करेंगे, जस्ट इन दोनों का रेशियो ले लेंगे, किसका, इसका, ठीक है। तो देखो अगर आप देख सकते हो गंदी नजर से तो देखो नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से मैं काट रहा हूँ, नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड टू जार कितना होता है आप लोग सर, एटीन हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड। तो उसके बाद नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड इंटू थ्री करोगे मैं तो वो होता है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, यानी कि टू इज टू थ्री में है ये, टू इज टू थ्री के रेशियो में, यानी कि थ्री यूनिट ये, दो यूनिट ये। यहाँ पर भी ये क्या हुआ होगा, three is two is to three unit में हुआ होगा यहाँ पर, ठीक है। तो सम आपको निकालना है, सम विल बी व्हाट, तो आप बोलोगे सर क्या करना है, इसको डिवाइड करना है इससे, यानी कि अठारह हजार छह सौ को डिवाइड करेंगे तीन से, और आपको निकालना है सम, वो है हमारे पास दो यूनिट, ठीक है। तो तीन छः अठारह और तीन दूनी छः, दो जीरो, और ज़रब दो कितना होता है, बारह हज़ार चार सौ। बारह हज़ार चार सौ is the correct answer, option B, option B is correct answer, right. चलिए बनाओ ये वाला। कहता है a certain amount of rupees 2400 after 6 years at a certain rate of compound interest compounded annually is 3600. What will be the amount after 12 years at the rate of same rate of interest? बस वही है, सेम रेट है। चलिए कहता है पहले ये होता है चौबीस सौ पहले था, प्रिंसिपल हमारे पास गिवन है। कहता है छह सालों में ये सिक्स इयर्स में ये होता है, कितना होता है थर्टी सिक्स हंड्रेड। ये कितने हो रहा है सिक्स इयर्स में ये हो रहा है थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज, कितना थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज। और फिर हमें ये कह रहा है, अब देखो कॉन्सेप्ट को समझो बेटा, आफ्टर ट्वेल्व इयर्स कितना ये होगा, आफ्टर ट्वेल्व इयर्स मीन्स यहाँ पे फर्दर छह साल इसको लगे होंगे, तो ये वाला हमने निकालना है, ये वाला हमने बेसिकली निकालना है, ठीक है। तो अब आप देख सकते हो कि टाइम यहाँ पे कांस्टेंट है, तो टाइम को हम काट लेंगे। ये छह छह साल है ना, तो ये one is to one means ये एक एक साल का टाइम जैसे हमने मान लिया, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि हमने क्या लेना है, इन दोनों का रेशियो लेना है, इन दोनों का रेशियो लेना है। तो क्या आ गया, आप बोलोगे सर टू इज टू थ्री ये रेशियो आ गया। क्या आ गया बेटा, ये टू इज टू थ्री ये रेशियो आ गया है ना। इन दोनों का रेशियो क्या आ गया, टू इज टू थ्री। किन का रेशियो, चौबीस सौ और छत्तीस सौ का, ठीक है। चौबीस सौ और छत्तीस सौ का रेशियो क्या आ गया, टू इज टू थ्री आ गया है ना। तो अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर अगर टू इज टू थ्री है, तो अगर छः छः साल का टर्म टर्म है, मीन ये वन रेशो वन में, तो इन दोनों का रेशियो, इन दोनों का ये और ये, इन दोनों का रेशियो भी क्या होगा, टू इज टू थ्री ही होगा, टू इज टू थ्री इन दोनों का रेशियो भी होए, होएगा, राइट। यानी कि ये वैल्यू आपको निकालनी है ना, दैट मीन्स टू यूनिट इसके इक्वल है, थ्री यूनिट इसके इक्वल होगा, राइट। तो अब आप निकाल सकते हो। सो डायरेक्ट में निकालोगा आंसर, क्या निकालोगा आंसर, आप कुछ भी लिख सकते हो, अमाउंट आफ्टर ट्वेल्व ईयर्स है ना, कुछ भी आप लिख सकते हो। तो आप बोलोगे सर यहाँ पे क्या निकल रहा है, आप बोलोगे सर छत्तीस सौ बराबर दो यूनिट और तीन यूनिट की वैल्यू हमने निकालनी है, and that will be what, आप बोलोगे sir fifty four hundred rupees, fifty four hundred is the correct answer, option number third. तो अगर मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछ जाता है, पूछ लेता तुमसे, तो आप क्या बोलते, आप क्या बोलते, बोलते कि ये छः साल में इतना है, छः साल में इतना है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, लेकिन क्वेश्चन आपसे ऐसे ही पूछा जाएगा और यही अप्रोच है, यही बेस्ट तरीका है ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है a certain sum invested on compound interest grows 8,000 and 27,000 in 3 and 6 years respectively. When the interest is compound annually, what is the percentage rate of interest? ठीक है, चलिए कह रहा है जैसे जैसे कहता है वैसे वैसे हम करेंगे। कहता है कि कोई सर्टेन सम है, कोई सर्टेन सम है, तो सम को हम एस यू एम ही मान लेंगे, S U M mean sum, ठीक है। वो होता है, पहले होता है वो आठ हजार रुपये, ठीक है, और कितने टाइम में होता है, थ्री इयर्स में हो रहा है, थ्री इयर्स में। और छः साल में यही सम हो रहा है कितना, twenty seven thousand rupees, twenty seven thousand rupees ये होता है कितने सालों में, छः सालों में। मीन्स यहाँ पे इसको थ्री इयर्स लगा होगा। कितना लगा होगा, थ्री इयर्स टाइम लगा होगा, राइट, ओके। तो हमें ये क्या कह रहा है, कह रहा है कि what is the percentage rate of interest हमसे पूछ रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो याद रखना बेटा यहाँ पे तीन साल है ना कि एक साल है, ठीक है ना। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट इजीली हम कैलकुलेट कर सकते हैं। आप बोलोगे सर कैसे, मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। देखो बेटा तीन जीरो से तीन जीरो कट चुके हैं, ठीक है। तो वहां पे क्या बचा, आप बोलोगे सर आठ और सत्ताईस, ठीक है। तो तीन साल का टाइम है, तीन साल का टाइम मैंने आपको क्या बोला कि आपको लेना पड़ता है बेटा क्यूब रूट। क्या लेना पड़ता है आपको, क्यूब रूट लेना पड़ता है। जब हमने क्यूब रूट ले लिया तो एट का क्यूब रूट होता है टू, यानी कि two into two into two eight होता है, and three into three into three twenty seven होता है। तो रेशो क्या आएगा, two is to three. So rate of interest क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, rate of interest, rate of interest कितना है हमारे पास, तो आप बोलोगे सर दो से तीन हो गया एक साल में, क्योंकि तीन साल में ये आठ से सत्ताईस हो रहा था, क्यूब रूट ले लिया, सो वन अपॉन टू इतना ही तो इंटरेस्ट लगा, इंटू करेंगे hundred means interest will be what, fifty percent. तो आप इस तरीके से इसको निकाल सकते हो। तो फिफ्टी परसेंट आप ऐसे टिक करोगे। हम्म? अगर आपसे मैं सम पूछता तो आप क्या बोलते, आठ से ये सत्ताईस हो गया, ठीक है, तो यहां पर भी ये आठ से सत्ताईस हुआ होगा। तो आठ हजार को सत्ताईस से डिवाइड करना था और एट से मल्टीप्लाई करना था, तो कैलकुलेटिव ये क्वेश्चन बन जाता। तो इसलिए इसने कोई और चीज इसी डाटा पर पूछी है। तो ये होता है अप्रोच। एग्जामिनर आपको सेट करके डाटा ऐसे देगा कि वो एग्जाम में रियल टाइम में दो मिनट, एक मिनट में, पचास सेकंड, दस सेकंड, पाँच सेकंड में सॉल्व हो सकता है। तो ये जिम्मेदारी है एग्जामिनर की डाटा सेट करने की, आपकी जिम्मेदारी है कॉन्सेप्ट को सीखना और उसको एग्जाम में अपने टाइम के अंदर अप्लाई करके क्वेश्चंस को जल्दी जल्दी फटाफट सॉल्व करना। और वो चीज़ आप मुझसे बखूबी सीख सकते हो, but I need your little bit support, right. चलिए जी, अब हमारे पास कुछ होते हैं मिसलिनियस क्वेश्चंस। मिसलिनियस क्वेश्चंस मतलब इनका पैटर्न कुछ भी हो सकता है, कहीं से कोई भी चीज़ होती है, लेकिन ये टफ बिल्कुल भी नहीं होती है। बेसिक से ही इनको हम सॉल्व कर सकते हैं और कर जाते हैं एग्जाम में। तो देखो क्वेश्चन हमारे पास क्या कहता है, the S I and C I on a certain sum of money is four hundred rupees and four hundred ten rupees, find principal rate, find principal rate of interest and time. दो चार क्वेश्चन कुल मिलाकर एक तरीके से पूछे गए हैं, राइट।
The SI and CI on a certain sum of money um, is 400 and 410. Find principal rate of interest and time. ना टाइम यहाँ पे होगा दो साल, ऑब्वियसली ये चीज़ गिवन होगी, अदरवाइज ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। चलिए जी, S I and C I, S I हमारे पास इतना है और सी आई हमारे पास इतना है। एस आई अगर हमारे पास है कितना बेटा, आप बोलो सर चार चार सौ रुपये, और ये कितने साल में, टू इयर्स का है ना, टू इयर्स में है ना, तो वन ईयर का कितना होगा एस आई अगर हम बोलेंगे एक साल, वन ईयर, वन ईयर में कितना होगा, तो आप बोलोगे सर दो सौ रुपये होगा, क्योंकि दो साल में अगर चार सौ, एक साल में होगा दो सौ, ठीक है। तो सी आई हमारे पास कितना है, सी आई कितना है हमारे पास, तो आप बोलोगे सर चार सौ दस रुपये, चार सौ दस रुपये। तो C I minus S I का डिफरेंस कितना है, C I minus S I का अगर मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा तो कितना है, आप बोलोगे सर सी आई कितना है, चालीस नहीं है, चार सौ दस है, तो आप बोलोगे सर टेन रुपीज़ है, कितना है, टेन रुपीज़। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर मैं बोलूँगा कितना है, rate of interest, rate of interest अगर मैं आपको बताऊँगा कितना है, तो आप बोलोगे सर कुछ इस तरीके से होता है, जब आपके पास प्रिंसिपल होगा तो कुछ इस तरीके से होगा, सिंपल इंटरेस्ट दो सौ, दो सौ, compound interest जब निकालना होगा तो टेन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, टेन यहाँ पे आ जाएगा। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट आप बोलोगे सर टेन दो सौ पर इंटरेस्ट है, दो सौ पर टेन इंटरेस्ट है, मीन्स फाइव परसेंट हमारे पास रेट ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है, फाइव परसेंट हमारे पास रेट ऑफ इंटरेस्ट है, कितना, फाइव परसेंट। ओके, सो अब आप देख सकते हो फाइव परसेंट अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट है, सो सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा, टेन परसेंट, टेन परसेंट अगर चार, चार सौ है, that means principal कितना होगा, चार हजार रुपये होगा। तरीके से ये इतनी सारी चीजें नहीं पूछता एग्जामिनर, कोई एक चीज पूछेगा, लेकिन ये तीन चार क्वेश्चन मिलाकर मैंने एक क्वेश्चन बनाया, खुद बनाया आपको क्लियरिटी देने के लिए कॉन्सेप्ट की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइए। If the difference between CI and SI on a certain sum of money of 5000 for 2 years is 72, find rate of interest. Rate of interest आपसे पूछ रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपसे पूछ रहा है, और यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, ऑप्शंस में होगा, लेकिन हमारे पास ऑप्शंस यहाँ पे है नहीं, तो हम बेसिक से इसको कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे या समझाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो C I minus S I का डायरेक्ट फार्मूला मैंने क्या बताया था आपको, C I minus S I का डायरेक्ट फार्मूला मैंने आपको बताया था X Y upon hundred percent, ठीक है, इतना, और इसकी वैल्यू है हमारे पास इतनी, इसकी वैल्यू कितनी है हमारे पास इतनी। तो ये हो गया एक अप्रोच। दूसरा हो गया, हम क्या कर सकते हैं, हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, हम इसको क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं अपने बेसिक कॉन्सेप्ट से। ओके, अगर हमारे पास प्रिंसिपल है पाँच हज़ार रुपये, कितना है ये हमारे पास प्रिंसिपल है, ठीक है, ये हो गया पहले साल रेट इंटरेस्ट, दूसरे साल। जब हम compound interest निकालेंगे, ठीक है।
तो हम क्या कर सकते हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, अगर टेन परसेंट होगा तो वो ज़्यादा होगा, अगर फिफ्टीन परसेंट ले लेंगे तो फिफ्टीन परसेंट कितना होगा, साढ़े सात सौ, और उसका फिफ्टीन परसेंट, उसका फिफ्टीन परसेंट तो वो सेवेंटी टू से ज़्यादा हो जाएगा, सेवेंटी टू से ज़्यादा हो जाएगा। तो क्या करेंगे हम इसको, हाँ तो कैसे कर सकते हैं, बेसिकली इस क्वेश्चन को हम ऑप्शन से बना सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैंने आपके पास ऑप्शन रखे, एक रखा मैंने टेन परसेंट, दूसरा ऑप्शन मैंने रखा ट्वेंटी परसेंट, और तीसरा ऑप्शन मैंने रखा सपोज ट्वेल्व परसेंट, और चौथा मैंने ऑप्शन रखा ऑप्शन डी सपोज फिफ्टी परसेंट। तो आप कैसे बनाओगे इस क्वेश्चन को? अब देख लो बेटा, थोड़ा सा अंदाजा अपना करेक्ट कर लो। यहाँ पे अगर हम टेन परसेंट निकालेंगे तो टेन परसेंट मीन यहाँ पे पाँच सौ आ जाएगा, यहाँ पे पाँच सौ आ जाएगा, और यहाँ पे सी आई माइनस एस आई, ये जो डिफरेंस है ये यहाँ पे आना चाहिए। और टेन परसेंट अगर निकालेंगे वो पचास आ जाएगी, लेकिन क्वेश्चन में है C I minus S I seventy two, तो ये कंडीशन हट गया, टेन परसेंट वाला ऑप्शन हट गया। अब टेन परसेंट वाला ऑप्शन में पचास आ रहा था, यहाँ पे सी आई माइनस एस आई, तो ट्वेंटी परसेंट वाले ऑप्शन में आ जाएगा हंड्रेड, तो वो अपने आप हट जाएगा। तो ये ऑप्शन बाय डिफॉल्ट ठीक हो जाएगा। कैसे, अब देखो मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। अब ट्वेल्व परसेंट है तो पहले साल इंटरेस्ट होगा five into twelve mean six hundred rupees यहाँ पे होगा, और सिक्स हंड्रेड यहाँ पे होगा, और इसका ट्वेल्व परसेंट, क्योंकि twelve percent rate of interest है, twelve percent rate of interest है, ठीक है, कि हमने मान लिया ऑप्शन के अकॉर्डिंग, और इसका ट्वेल्व परसेंट जो आपका आ जाएगा ना बेटा सिक्स हंड्रेड, पहले इंटरेस्ट का ट्वेल्व परसेंट, बारह छः बहत्तर, सेवेंटी टू आ जाएगा। और ये सेवेंटी टू जो है यही तो है हमारे पास क्या, सी आई माइनस एस आई का difference, C I minus S I, तो सी आई माइनस एस आई का डिफरेंस हमारे पास क्वेश्चन में ऑप्शन में क्वेश्चन में गिवन था सेवेंटी टू, और वो सेवेंटी टू हमें यहाँ मिला, that means rate of interest कितना है ट्वेल्व परसेंट। इस क्वेश्चन, इन क्वेश्चंस को ऐसे बनाना होता है। ये मिसलेनियस क्वेश्चंस होते हैं, इनका कॉन्सेप्ट कुछ भी होता है, ये किसी भी एंगल से पूछा जाता है, लेकिन अगर आपकी बेसिक कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी है, आप या तो ऑप्शन से या तो बेसिक से या तो हिट एंड ट्रायल से क्वेश्चन को हंड्रेड परसेंट बना ही लोगे। चलिए ये वाला क्वेश्चन करो। अगर आपके पास तीन साल का टाइम हो और आपको सी आई एंड एस आई का डिफरेंस दिया हो, तो अब आप याद रख लेना जो वो डिफरेंस होगा वो इस टर्म्स में होगा, three K plus R percent of K, three K plus R percent of K. ये वायर ये थ्री के क्या है, ये थ्री के क्या है, आप बोलोगे सर ये थ्री के क्या है, ये होता है एस आई सिंपल इंटरेस्ट, और ये आर परसेंट ऑफ के क्या होता है, हमें उस के का यानी कि थ्री के जो होगी उसको थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा और उसका आर परसेंट देखना है कि क्या ये के के इक्वल है कि नहीं है, ठीक है। और वायर अगर आपको के निकालना होगा तो के इसके इक्वल है P into R square divide by hundred का स्क्वायर। ओके, तो आप बोलोगे सर हमें समझ भी नहीं आया, तो क्वेश्चन के थ्रू हम समझ लेंगे ना इस कॉन्सेप्ट को, क्योंकि डायरेक्ट फार्मूला एक धोखा ही होता है और नथिंग।
चलिए, कहता है on what sum does the difference between C I and S I for three years at ten percent is thirty one. Okay, तो हमें इस थर्टी वन को उठाना है और हम इसको देख लेंगे कि क्या ये होता है। और ये टेन परसेंट क्या है, ये है यहाँ पे R percent, R means R percent मतलब टेन परसेंट और आर की वैल्यू दस है। और ये जो हमारे पास है सी आई और एस आई, तो क्या है बेटा, ये सी आई और एस आई का डिफरेंस हमारे पास गिवन है। कितना गिवन है आप बोलोगे सर थर्टी वन रुपीज, कितना थर्टी वन रुपीज। और इसी थर्टी वन को ही, ये जो तीन सालों का टाइम है थर्टी वन रुपीज सी आई और एस आई का डिफरेंस है, इसी को तो हमें लिखना है three K plus R percent of K के टर्म्स में, ठीक है। तो क्या लिखेंगे इसको, इसी इस चीज को ही, इस चीज को ही हम लिखेंगे three K plus R percent of K plus R percent of K, इस टर्म्स में हम इस क्वेश्चन को लिख सकते हैं। तो क्या करेंगे, थ्री के अगर मैं लिख करूंगा three into ten, three into ten कितना होता है थर्टी प्लस प्लस, और यहाँ पे ये इसकी वैल्यू कितने आ जाएगी, क्योंकि ऊपर टोटल थर्टी वन है, दो मीन ये वन, और ये वन क्या होना चाहिए, ये वन होना चाहिए आर परसेंट ऑफ के। क्या ये आर परसेंट, क्या ये one R percent, R percent means ten percent है, तो क्या ये वन टेन परसेंट है टेन का? आप बोलोगे सर हाँ जी है, हाँ जी है, है ना। तो अगर ये कंडीशन, जब ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी तब हमें क्या कह रहा था कि के की वैल्यू अब आप निकाल सकते हो, के की वैल्यू अब आप निकाल सकते हो, वो इतनी है, ओके, वो इतनी है। तो अब आप देख लो कि मैंने इसको ऐसे तोड़ दिया, मैंने इसको इस चीज को ऐसे मैंने तोड़ दिया। तो अगर मैं आपको सम पूछता, अगर मैं आपको सम पूछता, देखो एक साल में, एक साल में सिंपल इंटरेस्ट की अगर मैं बात करूँ, सिंपल इंटरेस्ट है थर्टी, तो सिंपल इंटरेस्ट मैंने यहाँ पे कितना निकाला, थर्टी रुपीज है, ठीक है। और ये तीन सालों का है, ठीक है, ये तीन सालों के थ्री इयर्स के लिए, और एक ईयर के लिए कितना होगा, दस होगा, वन ईयर के लिए, वन ईयर के लिए, एक साल के लिए कितना होगा, दस, कितना होएगा, टेन होएगा, एक मिनट, टेन नहीं, ten into ten means hundred होएगा, सिंपल इंटरेस्ट थ्री हंड्रेड होएगा, ठीक है, क्योंकि ये C I minus S I है थर्टी वन रुपीज। तो अब आप यहाँ पे इसको ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हो, आंसर निकाल सकते हो। दूसरा वे टू मैं आपको बेस्ट ऑप्शन बताऊंगा, वे टू मैं आपको बेस्ट ऑप्शन बताऊंगा। यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस गिवन है, यहाँ पे अब आपके पास ऑप्शंस गिवन है। से फॉर एग्जांपल मैं कोई एक ऑप्शन पिक करूंगा, मैंने एक हजार सपोज मैंने पिक किया, मैंने एक हजार रुपये पिक किया, एक हजार रुपये मैंने क्या किया, पिक किया, ये मेरा प्रिंसिपल है। तो पहले पर, पर साल रेट ऑफ इंटरेस्ट में क्या होगा, दस परसेंट के हिसाब से सौ, दूसरे साल सौ और तीसरे साल हो गया हंड्रेड, ठीक है। तो अब देखो C I minus S I, यह हो गया दस, ये हो गया दस, यहाँ दस और यहाँ पे एक आ जाएगा। तो ये जो आपको टर्म्स दिख रही है ना, यही तो हमारे पास C I minus S I है, और ये C I minus S I कितना है थर्टी वन, और थर्टी वन ही तो हमारे पास ऑप क्वेश्चन में गिवन था डाटा। तो क्वेश्चन सेटिस्फाई हो गया ना हर एक वैल्यू, टेन परसेंट हमने रेट लिया, थ्री इयर्स हमने टाइम लिया, तो अब आप ये कब हो गया सेटिस्फाई, जब आपने डी ऑप्शन पिक किया था। तो ऑप्शन से भी अब आप ऐसे क्वेश्चन बना सकते हो। ये मेरे कहने का मेन क्रक्स है, हर बार आपको फार्मूला से सोचने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। चलिए next, on what sum does the difference between the S I, C I and S I for three years at ten percent in is ninety three। बस वही है, थ्री के आपको नाइन्टी के इक्वल लिखना है, के आपको लिखना है थर्टी, और where three is R percent of K, तो ये वो, वो वाली चीज सेटिस्फाई हो चुकी है, है ना। सो के की वैल्यू अब आपको कितनी निकलेगी, P into R square upon hundred minus thirty, और थर्टी आपको ऐसे लिखना है, thirty is equal to P into hundred divide by ten, ten thousand, P is equal to इतना, प्रिंसिपल इज इक्वल टू इतना आपको निकल के आ जाएगा। ओके, तो दूसरा एक तरीका भी मैं आपको यहाँ पे बता सकता हूँ, चलिए मैं आपको सिखाऊँगा, बहुत सारी चीज़ें मैं अब आपको आज सिखाऊँगा। देखो बेटा, अगर मैं आपको बताऊँगा टाइम कितना है, अगर मैं आपको बोलूँगा बेटा टाइम कितना है, आप बोलोगे सर थ्री इयर्स है, थ्री इयर्स इज टाइम। अगर मैं आपको बताऊँगा रेट कितना है, आप बोलोगे सर टेन परसेंट है। और अगर मैं आपको बोलूँगा C I minus S I का डिफरेंस कितना है, तो आप बोलोगे सर बेटा, आप बोलोगे सर कितना है C I minus S I question में नाइन्टी थ्री रुपीज़। तो बस ध्यान रखना कैसे मैं कर सकता हूँ, कितना अलग तरीके से मैं सोच सकता हूँ, इतना आप, आप भी सोचना। तो रेट कितना है टेन परसेंट, आप बोलोगे सर ये वन अपॉन टेन होता है, है ना, ये वन अपॉन टेन होता है। सो थ्री इयर्स का टाइम है तो हम क्यूब करेंगे इसको, और ये ten into ten into ten means hundred, one thousand units, ये मैंने मान लिया सम, ये मैंने सम मान लिया और इसको मैं प्रिंसिपल का होगा, ये मैंने मान लिया, ये मैंने जस्ट मान लिया। ओके, तो अब देखो सी आई माइनस एस आई हम निकाल देंगे। प्रिंसिपल मैंने मान लिया कितना है एक हज़ार, एक हज़ार, ये एक हज़ार यूनिट्स, ये मैंने जस्ट अभी मान लिया, ठीक है। अभी ये एक्चुअल नहीं हो सकता, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, जस्ट मैंने ये मान लिया, ठीक है। अब मैं कैलकुलेट करूँगा इसका सी आई माइनस एस आई का डिफरेंस। तो कैसे, देखो पहले सर रेट टेन परसेंट मीन यहाँ पे हंड्रेड आएगा, यहाँ पे हंड्रेड आएगा, यहाँ पे हंड्रेड आएगा, और फिर मुझे पता है यहाँ पे टेन आएगा, यहाँ पे टेन आएगा, फिर टेन आएगा और फिर वन आ जाएगा, ठीक है। अब देखो सी आई माइनस एस आई मुझे पता है कितना डिफरेंस होएगा, ये होता है ये चीज़, ये चीज़, ये चीज़ और ये चीज़ होती है सी आई माइनस एस आई। तो सी आई माइनस एस आई अगर मैं निकालूँगा तो कितना होगा, दस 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 और एक, यानी कि thirty one units, thirty one unit. और इस थर्टी वन यूनिट्स की वैल्यू हमारे पास गिवन है कितना, नाइन्टी थ्री रुपीज़, यानी कि just three times, just three times ninety three rupees है, है ना।
है कि नहीं है? तो प्रिंसिपल क्या होगा, प्रिंसिपल भी क्या होगा, जस्ट थ्री टाइम्स होगा कि नहीं होगा? तो principal thousand into three means three thousand rupees होगा। कितना? थ्री थाउजेंड रुपीज़ होगा। और ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब देखो तरीके बहुत सारे हैं, तरीके बहुत सारे हो सकते हैं, तरीके बहुत सारे हैं, लेकिन मैटर ये करेगी कि आपने कॉन्सेप्ट को कितना गहराई से समझा है। अब देखो ये वाला क्वेश्चन इस तरीके से फार्मूला से हुआ और ये वाला क्वेश्चन इस तरीके से बेसिक से हो गया है ना। चलिए अब बोलोगे सर बेसिक थोड़ा लंबा पढ़ना है, पढ़ रहा है। बेसिक इसलिए लंबा आपको दिख रहा है क्योंकि ये चीज़ें आप लिख रहे हो, ये चीज़ें लिखनी नहीं होती, सिर्फ वन थाउजेंड लिखना, फिर ये हंड्रेड भी नहीं लिखना होता है, ठीक है। ये तीन चीज़ें लिखनी है बस, इसको इक्वेट करना है। ये वाला क्वेश्चन इस तरीके से आप बना सकते थे, है ना। सिमिलरली आप ये वाला क्वेश्चन बनाओ एंड ये वाला क्वेश्चन, चलिए बनाइए ये वाला, हम्म, ये यही वाला क्वेश्चन है, ओके। तो मैंने क्या काम किया, मैंने प्रिंसिपल को मान लिया, मैंने प्रिंसिपल को मान लिया वन थाउजेंड यूनिट्स। कितना? वन थाउजेंड यूनिट्स मैंने मान लिया प्रिंसिपल को। तो फिर मैं एक साल, दो साल और तीन साल का निकाल रहा हूँ। तो ये हो गया हंड्रेड, ये हो गया हंड्रेड, ये हो गया हंड्रेड, और यहाँ पे टेन, टेन, टेन और वन आ जाएगा इस तरीके से, क्योंकि ये बेसिक है, मैंने अब आपको समझाया है, ठीक है। तो अब आप देखो यहाँ पे C I minus S I का रेशो कितना आ जाएगा, दस दस बीस और एक, तो कितना हो गया थर्टी वन यूनिट्स। और इस थर्टी वन यूनिट्स की वैल्यू हमारे पास गिवन है just three times means ninety three rupees. और न इसकी वैल्यू फिर प्रिंसिपल की वैल्यू क्या होगी, तो आप बोलोगे सर प्रिंसिपल भी कितना होगा, just three times means rupees three thousand. ये इसका आंसर हो जाएगा। देखा, हम्म, थोड़ा सा आपको दिमाग यूज करना पड़ेगा एग्जाम में। चलिए बाकी ये जो लास्ट लेक्चर है, अगर ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में नहीं आया ये वाला, तो बेसिक से ही बना लेना, ऐसा नहीं है कि आपका क्वेश्चन नहीं होगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो आपका compound interest है, compound interest है, ये हो गया, हो चुका है कंप्लीट। और ये कंप्लीट कितना हो चुका है, हंड्रेड परसेंट। तो अब आपको नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट आपको इस चैप्टर के लिए करनी पड़ेगी प्रैक्टिस, किस चीज़ की, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की। और जो नेक्स्ट चैप्टर होगा, जो नेक्स्ट चैप्टर आपका होएगा वो आएगा बेटा एवरेज, ठीक है। तो बाकी कोई भी क्वायरी हो, कोई भी डाउट हो, एक तो पैराडाइज एकेडमी आप सब्सक्राइब और ज्वाइन कर सकते हो, दूसरा मुझे टेक्स्ट कर सकते हो, नंबर है मेरा seven double eight nine seven nine two seven two seven. तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट किसी चैप्टर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ और मेहनत करते रहिए।